haryana के मुख्यमंत्री मनोहर लाल आज कुरुक्षेत्र के दौरे पर हैं। धर्मनगरी पहुंचने पर सीएम ने अंत्योदय भवन और भारत निर्माण सेवा केंद्र का शुभारंभ किया है। कुरुक्षेत्र में सीएम मनोहर लाल ने बीडीपीओ कार्यालय थानेसर से इन सेवाओं की शुरुआत की है और साथ ही सीएम ने कुरुक्षेत्र से ही पंचकुला, अंबाला, कुरुक्षेत्र, करनाल, फतेहाबाद, महेंद्रगढ़ और रोहतक में भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अंत्योदय भवन का शुभारंभ किया है। इसके साथ ही मुख्यमंत्री ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए लाडवा सब डिवीजन कार्यालय और लाडवा ई दिशा केंद्र का भी शुभारंभ किया है। इसके उपरांत मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने 10 स्वच्छता वाहनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया। फरीदाबाद के सेक्टर 12 में आबकारी एवं कराधान विभाग के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन करने पहुंचे haryana के सीएम मनोहर लाल खट्टर और यहां सीएम ने एनएचपीसी के द्वारा सिविल अस्पताल का डोनेट की गई 5 एम्बुलेंस को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है और बाद में आबकारी एवं कराधान विभाग के नवनिर्मित भवन का उद्घाटन भी किया और भवन का निरीक्षण भी मुख्यमंत्री ने किया है। और वहीं पत्रकारों से बातचीत करते हुए सीएम ने कहा है कि अब एक ही छत के नीचे 400 कर्मचारी और अधिकारी एक साथ काम करेंगे। इसके साथ ही सीएम ने यह भी कहा कि कोने कोने में छुपे भ्रष्टाचार को खत्म करना हमारा संकल्प है। जहां जहां भ्रष्टाचार की जानकारी मिलती है हम कार्रवाई करते हैं, लेकिन भ्रष्टाचार को मिटाने के लिए आम लोगों और विपक्षी पार्टियों का सहयोग मिलना जरूरी है ताकि जनता को स्वच्छ प्रशासन देने का जो वायदा किया गया है वो पूरा हो सके। साथ ही सीएम ने अवैध निर्माण के मुद्दे को लेकर यह कहा कि अवैध निर्माण को लेकर जो भी जानकारी हमारे पास आएगी उस पर कार्रवाई होगी। वहीं बड़खल झील के दौरे को लेकर सीएम ने कहा कि 1980 में खुद बड़खल झील में नौका विहार कर चुके हैं, लेकिन यहां खनन के समय में खनन के द्वारा उधेड़ कर रख दिया गया था और इसके बाद दुष्परिणाम के चलते बड़खल झील सूख गई। इसलिए अधिकारियों को इस झील में पानी भरने की योजना बनाने को कहा गया है। साथ ही सीएम ने कई पहलुओं पर भी विचार विमर्श किया है। haryana कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा निकाली गई ट्रेसर और सब इंस्पेक्टर की भर्ती के लिए 28 लाख रुपए ठगने के आरोपियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और इन पदों के लिए 28 लाख रुपए ठगने के मामले में एक शिक्षक मुकेश सैनी को भी पुलिस ने वीरवार को गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया था, जहां से उसे 4 दिन के रिमांड पर लिया गया।
बताया जा रहा है कि आरोपियों ने haryana कर्मचारी चयन आयोग में ट्रेसर एवं इंस्पेक्टर की भर्ती करवाने के लिए 28 लाख रुपए लिए थे और साल 2013 में आरोपियों ने आवेदन पत्र और रिक्तियां दिखाकर haryana कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा ट्रेसर और इंस्पेक्टर जनरल पदों पर नौकरी दिलवाने के लिए बात उनके द्वारा कही गई थी और काफ़ी समय बीतने के बाद भी जब नौकरी नहीं मिली तो तब लोगों ने अपने आप को ठगा हुआ महसूस किया। और वहीं इस मामले को लेकर कालका पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार कर 4 दिन के रिमांड पर भी भेजा है। और वहीं मुकेश ने पुलिस के बयानों में ये बताया था कि 24 लाख रुपए 4 हिस्सों में वसूल किए गए थे और जिसमें राजवीर ने उसे 8 लाख रुपए का चेक भी दिया था जो कि बाउंस हो गया था। और बताया ये भी गया है कि आरोपी राजवीर ने मात्र 2 लाख रुपए सूरज भान को दिए थे, बाकी पैसा राजवीर और अनीता ठग गए, जिनकी पुलिस जांच फिलहाल कर रही है। उत्तर प्रदेश के उन्नाव में महिला से दुष्कर्म और जम्मू कश्मीर में 8 साल की बच्चे से सामूहिक दुष्कर्म की घटना के विरोध में गोहाना के समता मूलक संगठन ने शहर में जुलूस निकालकर रोष जताया है। रोष जताते हुए ममता मूलक संगठन ने सरकार के खिलाफ नारेबाजी भी की और महिला संगठन ने सरकार से जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार करने की मांग भी की है। महिलाओं का नेतृत्व संगठन के प्रदेश संयोजक डॉक्टर सुनीता त्यागी ने किया। वहीं प्रदेश संयोजक डॉक्टर सुनीता त्यागी ने यह भी कहा कि दोनों घटनाएं इंसानियत को शर्मसार करने वाली है। उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर की घटना ने आम जन के रोंगटे खड़े कर दिए हैं। डॉक्टर सुनीता त्यागी ने यह भी कहा कि जिस तरह से देश में महिलाओं के साथ घटनाएं बढ़ रही हैं इस तरह की, उससे महिलाएं स्वयं को असुरक्षित महसूस कर रही हैं। उन्होंने सरकार से यौन उत्पीड़न मामले की सुनवाई फास्ट ट्रैक कोर्ट में दैनिक आधार पर किए जाने और पीड़ित परिवारों को सुरक्षा मुहैया कराने की मांग की है। जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में 8 साल की मासूम आसिफा के साथ हुए गैंगरेप और हत्या के विरोध का असर नूह मेवात में भी देखने को मिला है। नूह के पिनगवा कस्बे में युवाओं ने होडल नगीना मार्ग पर कैंडल मार्च निकालकर दोषियों को गिरफ्तार और फांसी की सजा की मांग की है। 8 साल की मासूम भले ही अब इस दुनिया में नहीं हो, लेकिन उसको इंसाफ दिलवाने के लिए पूरे देश में लोग एकजुट होकर मांग कर रहे हैं कि आसिफा के कातिलों को जल्द से जल्द सजा देकर आसिफा के साथ इंसाफ किया जाए।
रेवाड़ी में भारी भरकम एनहांसमेंट के विरोध में धरने पर बैठे लोगों को समर्थन देने पहुंचे नेता प्रतिपक्ष अभय चौटाला और वहीं पत्रकारों से बातचीत करते हुए अभय चौटाला ने कहा है कि एसवाईएल के मुद्दे पर सरकार बिल्कुल मौन है, गंभीर नहीं है। एसवाईएल का पानी लाने के लिए पार्टी अब प्रदेश में जाकर वकीलों से एसवाईएल के लिए उनसे समर्थन की मांग भी कर रही है। और ये भी उन्होंने कहा कि जब तब haryana में एसवाईएल का पानी नहीं आ जाता तब तक वो चुप नहीं बैठेंगे। और इसी दौरान बीजेपी पर निशाना साधते हुए अभय चौटाला ने कहा कि घिनौने कार्य करना बीजेपी नेताओं की परंपरा बन चुकी है। ऐसा ही घिनौना कृत्य बीजेपी अध्यक्ष सुभाष बराला का बेटा भी कर चुका है। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य के बाद इनेलो जल्द ही अभी और भी घोटाले उजागर करने वाली है। गोहाना से कांग्रेस पार्टी के विधायक जगबीर मलिक ने शुक्रवार को अपने निवास पर प्रेस कॉन्फ्रेंस की और वहीं प्रेस कॉन्फ्रेंस में विधायक ने बीजेपी पार्टी के सांसदों के द्वारा किए गए उपवास को उपहास करार दिया है। और वहीं जगबीर मलिक ने यह भी कहा कि बीजेपी पार्टी के सांसदों ने उपवास कर एक दिन कामकाज ठप कर दिया। जगबीर मलिक ने यह भी कहा कि जब सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश जनता के बीच आकर लोकतंत्र को खतरा बता रहे हैं तो इससे बड़ी पीएम और बीजेपी सरकार के लिए और क्या बात हो सकती है। ये भी उन्होंने कहा कि 2 करोड़ रोजगार देने का वायदा, लोगों के बैंक खातों में 15-15 लाख रुपए डालने, एक सिर के बदले पाक के 10 सैनिकों के सिर काटने और भ्रष्टाचार पर अंकुश लगाने में क्या विपक्ष ने रोका है। विपक्ष को लेकर अविश्वास प्रस्ताव लाकर उस पर चर्चा करना चाहता था, जो पीएम को मंजूर नहीं था। रोहतक अदालत के रिकॉर्ड रूम में कार्यरत रिकॉर्ड क्लर्क को विजिलेंस टीम ने 15,000 रुपए रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार किया। जानकारी के मुताबिक शुक्रवार को सोनीपत निवासी ने राज्य चौकसी ब्यूरो में शिकायत दी थी कि रोहतक अदालत में कार्यरत रिकॉर्ड कीपर जमानत के नाम पर 15,000 रुपए की रिश्वत मांग रहा है। बताया यह भी जा रहा है कि 20 सितंबर 2017 को एक महिला के खिलाफ सिविल लाइन में मामला दर्ज किया गया था और वे सुनारिया जेल में बंद है। इसी के चलते रिकॉर्ड क्लर्क महिला के जमानत के लिए 15,000 रुपए की रिश्वत की मांग कर रहा था और नहीं मिलने पर जमानत नहीं देने की धमकी भी दे रहा था। इस मामले को लेकर डीएसपी महेश शर्मा का यह कहना था कि शिकायत मिलते ही राज्य चौकी अधीक्षक के नेतृत्व में एक रेडिंग टीम गठित की गई और तहसीलदार गुलाब सिंह को बतौर ड्यूटी मजिस्ट्रेट नियुक्त भी कर मौके पर दबिश दी गई थी और आरोपी रिकॉर्ड कीपर को 15,000 रुपए की रिश्वत लेते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया। पुलिस ने इस संबंध में आरोपी के खिलाफ भ्रष्टाचार अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
झज्जर के world मेडिकल कॉलेज के प्रबंधक पर छात्रों से धमकी देने का आरोप लगाते हुए प्रदर्शन किया गया। छात्रों का ये आरोप है कि कॉलेज प्रबंधन उनसे एडवांस में 2 साल की फीस मांग रहा है। अगर एडवांस फीस नहीं दी तो उन्हें कॉलेज से बाहर का रास्ता दिखाने की धमकी दी गई है। इस दौरान छात्रों का यह भी कहना था कि सभी छात्र सितंबर 2018 तक एडवांस फीस दे चुके हैं, लेकिन अभी जो मैनेजमेंट है उसकी तरफ से उन पर 2019-20 की फीस वसूलने के लिए जबरदस्ती की जा रही है। और वहीं छात्रों का यह कहना था कि उनका बैच जो है 2016 से शुरू हुआ था, जिसकी फीस वो 11,26,000 रुपये दे चुके हैं। उसके बाद सितंबर 2018 तक की 9 लाख फीस एडवांस में भी दे चुके हैं, लेकिन अब मैनेजमेंट की तरफ से 13 लाख रुपए फीस और एडवांस में और फीस मांगी जा रही है। haryana के पुन्हाना में चुनाव विभाग वित्तायुक्त अंकुर गुप्ता ने अनाज मंडी का दौरा किया है और इस दौरान अनाज मंडी में उठान सही नहीं होने पर उन्होंने कहा है कि इसे जल्द ही ठीक किया जाएगा। और वहीं दूसरी ओर उनके मंडी से निकलते ही आड़तियों ने गेहूं की उठान नहीं होने पर मार्केट कमेटी में हंगामा करना शुरू कर दिया। पुलिस और मार्केट कमेटी ने किसी तरह हंगामे पर काबू पाने की कोशिश की और मामले को शांत करवाया। अनाज मंडी के निरीक्षण में अच्छी क्वालिटी का गेहूं देख अंकुर खुश तो दिखाई दिए, लेकिन वहीं यूपी राजस्थान से खरीदे गए गेहूं की गड़बड़ी झाले पर वो असहज नजर आए। haryana के कालावाली में सरसों की फसल की खरीद न होने की वजह से किसानों ने धरना प्रदर्शन किया है और सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी भी की। किसानों का कहना यह था कि मंडी में उनकी सरसों की खरीद नहीं की जा रही है और इसी की वजह से वहां सरसों के ढेर लगे हुए हैं और सरसों रखने के लिए जगह तक नहीं है। आरोप ये भी है कि खरीद अधिकारी फसल खरीदने के लिए तैयार नहीं है और एसडीएम ने भी फोन उठाया किया था, लेकिन उन्होंने एसडीएम ने फोन नहीं उठाया, जिसकी वजह से उन्होंने सरकार के खिलाफ आक्रोश जताया है। गोहाना गोरक्षा दल के संरक्षक और गोचरण भूमि मुक्ति को लेकर आंदोलन कर रहे संत गोपाल दास ने सरकार की वायदा खिलाफी को लेकर करारा प्रहार किया है। बताया जा रहा है कि सरकार ने गो माता को लेकर जो फायदा देना चाहिए था वो नहीं दिया है। गाय पर वोट की राजनीति को लेकर सरकार जो कर रही है वो गलत है, ये भी उन्होंने कहा। गोपाल दास का कहना यह भी था कि आज के युग में गाय का बहुत महत्व है। जो आसपास का दूषित वातावरण हो रहा है, सरकार ने उसे कहीं ना कहीं जो है उसको ठीक कर पाने में असमंजस की स्थिति सरकार की ओर से बन रही है और उसमें विफलता सरकार की लग रही है।
और वहीं संत गोपाल दास ने यह भी कहा कि जिस किसान के लिए आंदोलन हो रहा था उसकी राय नहीं ली सरकार ने और सरकारी और काम का जो सरकार स्वामीनाथन रिपोर्ट लागू कर कर्ज मुक्त करना था सरकार को, ऐसा भी नहीं किया गया। और ये भी उन्होंने कहा कि बीजेपी सरकार के प्रति जनता में रोष अब बढ़ता जा रहा है। आज लोकतंत्र की जीत नहीं बल्कि पूंजीवाद की जीत है। और वहीं haryana सरकार पर उन्होंने कहा कि ईमानदारी का बोर्ड लगाकर कोई ईमानदार नहीं बन जाता, सबको समीक्षा करनी होगी, आज सभी सड़कों पर हैं।
में उस चीज़ को गंभीरता।